दोस्तों अबुआ आवास योजना के अंतर्गत का वो कैटेगरी जिसके अंतर्गत यदि आप आते हैं तो अबुआ आवास योजना का लाभ मिलने का कोई चांस नहीं बनेगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए ताकि आप ये समझ सकते हैं कि अबुआ आवास योजना का कौन सा ऐसा कैटेगरी है जिसके अंतर्गत कोई भी लाभुक यदि वन परसेंट भी आते हैं तो उनको अबुआ आवास योजना का लाभ नहीं मिलने वाला है। तो इस चीजों को आपको जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि अबुआ आवास योजना का कौन सा वैसा कैटेगरी है, क्या वैसा क्राइटेरिया है जिसके अंतर्गत अबुआ आवास योजना का लाभ मिलने का चांस नहीं बनता है। यदि आप इस चीज को अच्छी तरह से समझ लेते हैं और जान लेते हैं तो आप अपने गाँव के ग्राम सभा में भी देख पाएंगे कौन कौन से ऐसे लोग हैं जो कि इसके अंतर्गत भी आते हैं, क्या उनको इस योजना का लाभ मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। यदि आप इसके अंतर्गत आते हैं तो क्या आपको अबुआ आवास योजना का लाभ मिलने का चांस है या नहीं है, आप अच्छी तरह से समझ पाएंगे। तो चलिए डिटेल से हम लोग इस वीडियो में प्रूफ के साथ में बात करने वाले हैं कि अबुआ आवास योजना का कौन सा वैसा कैटेगरी है जिसके अंतर्गत आने के बाद लाभ मिलने का चांस नहीं बनने वाली है। यदि इसके अंतर्गत आते हैं तो ग्राम सभा में ही, चाहे आपका वेरिफिकेशन में एक्सेप्ट क्यों ना हो जाए, लेकिन ग्राम सभा में आपका नाम छट जाएगा, स्क्रूटनी के अंतर्गत आपका नाम वहां से लिस्ट से हटा दिया जाएगा। तो चलिए हम लोग डिटेल से इस वीडियो में जानना शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका भाई Kishore, welcome to Kishor digital world. दोस्तों चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि सरकारी स्कीम से रिलेटेड हर एक सही Information आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों सबसे पहले आप स्क्रीन पर एक फॉर्म को यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इसी में वो डिटेल्स बताई गई है कि कौन कौन से वैसा कैटेगरी है जिसके अंतर्गत आने के बाद लाभ मिलने का चांस नहीं मिलेगा। एक पेपर कटिंग भी है हमारे पास, इसमें भी ये कैटेगरी का जिक्र किया हुआ है कि इसमें इस कैटेगरी के अंतर्गत यदि आप आते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं अबुआ आवास योजना के लिए ये पात्र नहीं होंगे कि इस कैटेगरी के अंतर्गत कोई भी लाभुक यदि आते हैं तो अबुआ आवास योजना के लाभ लेने के पात्र नहीं होंगे। तो चलिए हम लोग समझते हैं एक एक करके कौन सा वो कैटेगरी है। ऐसे ध्यान से समझिएगा कि वैसे लाभुक जिन्होंने आवेदन कर दिए हैं या फिर करने वाले हैं, वे सभी लाभुक में से कोई भी यदि चार पहिया वाला वाहन के मालिक है, चार पहिया वाला वाहन के मालिक हैं तो वो इस योजना के पात्र नहीं होंगे, या फिर नाव के मालिक हैं फिर भी आप इस योजना के पात्र नहीं होंगे। तीन पहिया वाला कोई भी कृषि यंत्र है या चार पहिया वाला कोई भी कृषि यंत्र या उपकरण है, जैसे कि ट्रैक्टर है या, या फिर कृषि में उपयोग की जाने वाली कोई भी ऐसे मशीन है जिसमें कि तीन पहिया या चार पहिया लगा हुआ है, तो उन लोगों का नाम इस सूची से हटा दिया जाएगा क्योंकि वो लोग इस कैटेगरी के अंतर्गत नहीं आते हैं। अब आवास योजना का लाभ इन लोगों को नहीं दिया जाएगा। परिवार के कोई भी सदस्य सरकारी या अर्ध सरकारी नौकरी के अंतर्गत आते हैं, ध्यान रखिएगा कोई भी आवेदन किए हैं उस परिवार के कोई भी सदस्य, कोई भी सदस्य यदि कोई सरकारी जॉब के अंतर्गत आते हैं या फिर अर्ध सरकारी कोई भी जॉब के अंतर्गत आते हैं तो वो लोग इस योजना के पात्र नहीं होंगे। यदि आप आवेदन भी कर दिए, वेरिफिकेशन भी हो जाती है, फिर भी आपका ग्राम सभा में सूची से हटा दिया जाएगा। जब स्क्रूटनी होगी उस समय हटा दिया जाएगा आपका नाम को, यदि आप इस कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। यदि आपके परिवार में कोई भी सरकारी या अर्ध सरकारी जॉब के अंतर्गत कोई भी मेंबर आते हैं, परिवार के कोई भी सदस्य इनकम टैक्स भरते हैं या फिर प्रोफेशन टैक्स भरते हैं, कोई भी टैक्स यदि भरते हैं तो उस परिवार के किसी भी मेंबर को अबुआ आवास योजना का लाभ नहीं मिलने वाली है। इस चीज को आप अच्छी तरह समझ लीजिए। फ्रिज रखने वाले कोई भी परिवार, यानी कि आपके घरों में यदि फ्रिज है फिर भी आपको इस योजना का लाभ नहीं मिलने वाली है, तो इस चीजों को आप ध्यान रखेंगे। एक चीज को आप अच्छी तरह समझ लीजिएगा कि यहाँ पे ढाई एकड़ जमीन का जो जिक्र की गई है इसमें एक पॉइंट भी है। यदि आपके पास ढाई एकड़ जमीन है और पूरे जमीन सिंचित भूमि के अंतर्गत नहीं आती है, पूरे जमीन आपका कृषि योग्य नहीं है, यानी कि कुछ बंजर भी है कुछ कृषि योग्य भी है, और इस तरह से आपका ढाई एकड़ के लगभग में पूरा होता है, तो आप इस योजना के पात्र होंगे। लेकिन ढाई एकड़ जमीन यदि आपका कृषि करने योग्य है तो आप इस योजना के पात्र नहीं होंगे। एंड कुछ और चीज है जो कि इसमें नहीं जोड़ा गया है, एक और पेज है हमारे पास, एक फॉर्म है जिस, जिसके माध्यम से हम लोग जानना शुरू करते हैं। यहाँ पे एक फॉर्म को आप देख पा रहे होंगे, ये फॉर्म आपने अबुआ आवास योजना का फॉर्म को भरते समय आपने दिए थे, उसमें यहाँ पे दी हुई है ये जानकारी। यहाँ पे देख सकते हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज उस पेज से, उस पेपर से मिसिंग हुई थी, यहाँ पे ये दिया हुआ है। देख सकते हैं क्या आपके पास पूर्व से पक्का मकान है अथवा दिनांक एक एक उन्नीस सौ नब्बे के उपरांत, यानी कि एक जनवरी उन्नीस सौ नब्बे के बाद कोई भी राज्य सरकार या केंद्र सरकार के द्वारा संचालित कोई भी आवास योजना में यदि आपको लाभ मिला है, जैसे कि प्रधानमंत्री आवास योजना, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर आवास योजना, बिरसा आवास योजना या फिर इंदिरा आवास योजना, इनमें से कोई भी आवास योजना का लाभ आपको मिला है या फिर कोई भी आवास योजना का लाभ मिला है उन्नीस सौ नब्बे के बाद, तो आप इस योजना के पात्र नहीं होंगे, आपको अब आवास योजना का लाभ नहीं मिलने वाला है। ये चीज उस पेपर कटिंग में नहीं दिया हुआ था, ये फॉर्म में आपका दिया हुआ है। जब फॉर्म आपने भरे थे अबुआ आवास योजना का, उस समय इस फॉर्म में हर एक चीज को फिलअप करे होंगे एंड हर एक चीज को आप ध्यान भी दिए होंगे। यहाँ पे हर एक चीज में आप नहीं नहीं यदि आप फिलअप किए होंगे और इस कैटेगरी के अंतर्गत यदि आप आते हैं तो आपको अबुआ आवास योजना का लाभ मिलने का चांस बहुत ही ज्यादा बन जाएगा यदि आप रैंकिंग सिस्टम के अंतर्गत आते हैं। अबुआ आवास योजना के अंतर्गत बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोगों के साथ लेकर आता हूं, शेयर करता हूं आप लोगों के साथ में, और वो सारे वीडियो आपको हमारे चैनल पर ही मिल जाएंगे। तो हर एक चीजों के ऊपर मैं हर एक चीजों के ऊपर मैं अपडेट लाते रहता हूं। अबुआ आवास योजना से रिलेटेड पल पल का Information मैं लगातार आप लोगों को लाते रहता हूं, आप लोगों को सचेत और सावधान करते रहता हूं कि क्या क्या चीजों पर आपको ध्यान देना चाहिए ताकि आपका नाम कोई भी हटाने का प्रयास भी नहीं कर सके। आप यदि एक्टिव रहेंगे ना तो और योग्य लाभुक रहेंगे तो आपको आवास योजना का लाभ मिलने से कोई रोकने वाला नहीं है, आपको हंड्रेड परसेंट मिलेंगे, लेकिन आपको एक्टिव रहना पड़ेगा। तो आपको इस भ्रम में नहीं रहना है कोई भी पदाधिकारी आपके घर में आके यदि आप हंड्रेड परसेंट योग्य लाभुक हैं तो आपको आवास योजना का लाभ देने के लिए पूरा प्रयास करेंगे। तो जितना आप प्रयास कर सकेंगे अपने लिए उतना तो कोई भी नहीं कर सकते, ये तो आप अच्छी तरह से जानते हैं। और हर एक अपडेट को आपको जानना पड़ेगा, तो इसके लिए आप हमारे चैनल को यदि Subscribe कर लिए तो बहुत अच्छी बात है। हर एक अपडेट को आपके घरों में आपके मोबाइल के माध्यम से मिल जाएंगे, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैंने पेपर कटिंग के माध्यम से जो बताया आपको वहां पे कुछ और था, इस फॉर्म में कुछ और है, तो आपको इस फॉर्म को हंड्रेड परसेंट सही समझना है, क्योंकि ये फॉर्म जो है झारखंड सरकार की ओर से जारी हुई है। यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा है कि कोई भी ऐसे परिवार जिनके पास ढाई एकड़ से ज्यादा सिंचित भूमि है, प्लस में कोई भी सिंचाई उपकरण है, सिंचाई करने वाला कोई भी मशीन है, तो आप इस योजना के पात्र नहीं होंगे। और ये जो पेपर कटिंग था यहाँ पे कुछ और लिखा हुआ था, इस पेपर कटिंग में क्या लिखा हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं कि कोई भी ऐसे लोग जिनके पास ढाई एकड़ से अधिक योग्य सिंचित भूमि वाले योजना के पात्र नहीं होंगे। नहीं, यहाँ पे पेपर में कुछ और लिखा हुआ है और इस फॉर्म में कुछ और लिखा हुआ है। इस पेपर कटिंग में थोड़ा सा अंतर है और ये फॉर्म में कुछ और अंतर देख सकते हैं। ये अबुआ आवास योजना का फॉर्म है, यहाँ पे थोड़ा सा अंतर है, तो आपको हंड्रेड परसेंट इसी को सही समझना। ये जो दिया हुआ है ये फॉर्म झारखंड सरकार की ओर से जारी हुआ है और इसी के माध्यम से हर एक चीजों का डिसाइड किया जाएगा कि आपका नाम को हटाना है या रखना है। देख सकते हैं यहाँ पे आपके पास ढाई एकड़ जमीन है, प्लस में कोई भी सिंचाई उपकरण है तो आपका नाम अबुआ आवास योजना के नाम से हटाया जाएगा। एंड सिंचाई उपकरण आपके पास नहीं है और ढाई एकड़ जमीन है तो आपको कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। एंड यहाँ पे देख सकते हैं कि यदि आपके पास पांच एकड़ या पांच एकड़ से ज्यादा सिंचित भूमि है तब आप अबुआ आवास योजना के लाभ लेने के हकदार नहीं बनते हैं, उस सूची से आपका नाम को हटा दिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं पांच एकड़ यदि आपके पास जमीन है वो भी सिंचित भूमि है या फिर इससे ज्यादा है तो आपका नाम हटाया जाएगा। तो इस फॉर्म में यहाँ पे यदि सब आप नहीं नहीं के कैटेगरी में आते हैं, इधर इस जगह से फॉर्म में आप नहीं नहीं के कैटेगरी में आते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप इस योजना के पात्र हो जाते हैं।
यदि सिलेक्शन आपका हो जाता है टारगेट के अंतर्गत, यदि आपका नाम आ जाता है तो। एक चीज मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि अबुआ आवास योजना का टारगेट कैसे डिसाइड किया जाएगा, कैसे उसका सूची बनाया जाएगा, कैसे ग्राम सभा होगी, कैसे छटनी होगी, हर एक चीज़ों के ऊपर मैंने अलग अलग वीडियो बनाया हुआ है। तो यदि आप उस चीज़ को देखना चाहेंगे तो आई बटन पे आपको playlist दिख रहा होगा, उस playlist में क्लिक करने के बाद अबुआ आवास योजना से रिलेटेड हर एक वीडियो को देख सकते हैं जो कि आपके लिए योग्य होगा। हर एक चीज़ों का Information आप प्राप्त कर सकते हैं। हर एक चीज़ों के ऊपर मैंने अलग अलग और हंड्रेड परसेंट सही Information इस चैनल पर दिया हुआ है। तो उस लिंक में क्लिक करेंगे एंड आपको अबुआ आवास योजना से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो देखने को मिलेगा, जिसका कि मैंने एक playlist बना दिया है। तो I hope हर एक चीज़ों को आप अच्छी तरह समझ पाएंगे कि अबुआ आवास योजना का लाभ आपको मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। इस कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं तो नहीं मिलने वाला है, और इस कैटेगरी की यदि आप बाहर है तो आपको आवास योजना का लाभ मिलेगा, जरूर मिलेगा। आपका नाम प्रतीक्षा सूची के अंतर्गत आ जाती है। तो प्रतीक्षा सूची कैसे बनेगी, ग्राम सभा में छटनी कैसे होगी, हर एक चीज़ों के ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ। कल के डेट में एक वीडियो आपको देखने को मिला होगा यदि आप हमारे सब्सक्राइबर हैं तो, और यदि अभी तक नहीं देखे हैं तो आई बटन पर लिंक है, क्लिक करके देख सकते हैं कैसे प्रतीक्षा सूची की तैयारी होगी, कैसे उसमें अंकों के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। हर एक चीज़ों के ऊपर मैंने कंप्लीट Information दिया हुआ है कल का वीडियो में। और हमारे हर एक वीडियो का अपडेट लगातार क्विक अपडेट पाने के लिए और हर एक चीज़ों का Information पाने के लिए हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं, जिसमें बहुत सारे भाई लोग ज्वाइन हो चुके हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं एंड हर एक अपडेट को लगातार आप समय पर पा सकते हैं। तो I hope ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, आपका दिन शुभ हो।